Previous year question paper 2023 class 10 chapter 4, chapter 4 जो है वो आपका क्या है, QAUDRATIC EQUATION। QUADRATIC EQUATION से पहले तीन चैप्टर की वीडियो बना देंगे, अगर आपने नहीं देखा प्लेलिस्ट में जाइए और चैप्टर वाइज जितने भी क्वेश्चन 2023 में पूछे गए उनमें बना दिया गया है, आपने नहीं देखा तो उनको देखिए, बहुत ही डिटेल एक्सप्लेनेशन है और बहुत ही मजा आने वाला आपको, सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ समझाया गया है। चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। Hello everyone, welcome to Challenger Classes। Channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। अब अगला जो क्वेश्चन दिया गया है, स्टेटमेंट प्रॉब्लम वाले क्वेश्चन आपके दिए गए। Sum of two numbers is 15, if the sum of their reciprocal is 3/10, find the two numbers. चलो करते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन। सबसे पहले हम दो नंबर को मान लेते हैं, ठीक है। Let first number be x और सेकंड नंबर को हमने क्या माना, जो सेकंड नंबर को माना हमने, सेकंड नंबर बी वाई। एक्स और वाई मान लिया हमने, दो नंबर दिए गए। अब इन दोनों नंबर का अगर हमने सम करते हैं, x plus y equal to कितना आ गया, कितना दिया हुआ, 15 दिया हुआ, ठीक है। यहां से हमने क्या करते हैं, x या y की वैल्यू निकाल लेते हैं। X की वैल्यू अगर हम निकालते हैं, y की वैल्यू निकालते हैं तो कितना आ जाएगा, 15, 15, हम्म, 15 माइनस एक्स आ जाएगा, ये y की वैल्यू आ गया। चलिए, ये हमारा पहला कंडीशन जब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हुआ, ये फर्स्ट कंडीशन अभी क्लियर हुआ। फिर सेकंड कंडीशन पे अगर हमने बात करते हैं, सेकंड कंडीशन क्या दिया हुआ कि if the sum of their reciprocal is 3/10। अब इसको हमने बोलते हैं कि अगर इन्हीं नंबर का रेसिप्रोकल करके हमने सम करते हैं, तो ये यहां लिखा है ना सम ऑफ their reciprocal, मतलब जो नंबर हमने करे उनका रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल हमने कर लिए 1 अपॉन में एक्स, 1 अपॉन में वाई करते हैं तो किसके बराबर आता है, 3 अपॉन में 10 के बराबर आता है। किसके बराबर आता है, 3 अपॉन में 10। अब देखो ध्यान से, y की वैल्यू तो हमने निकाल लिया, y की वैल्यू हमने पुट कर देते हैं इसमें, तो 1 अपॉन में x प्लस 1 अपॉन में y, y की वैल्यू कितना आया, 15 minus x equal to 3 upon में 10। अभी तो हम इस स्टेटमेंट को सॉल्व करके हमने ऐसा कुछ इक्वेशन बनाया, क्या ये QAUDRATIC EQUATION दिख रहा है? अरे भैया नहीं दिख रहा है, इसको पहले QAUDRATIC EQUATION में बदलेंगे। QAUDRATIC EQUATION में बदलेंगे तो कैसे बदलेंगे, उसको देखिए ध्यान से, इसका इधर मल्टीप्लाई करिए। अब एलसीएम लेते हैं, इन दोनों का डिनोमिनेटर तो सेम है ही नहीं, अगर सेम नहीं है तो इसका एलसीएम क्या होगा, एलसीएम जो होगा आपका, इसका एलसीएम यही इन दोनों का मल्टीप्लाई हो तो एलसीएम बन जाएगा। अगर कहीं पर ऐसे दिया, एक नंबर ए दिया हुआ, एक नंबर बी दिया हुआ, इन दोनों में कोई कोरिलेशन नहीं, मतलब इन दोनों का इसके टेबल में ना ये आता ना टेबल में इसके आता, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करिए और इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए, ऊपर हो जाएगा बी, इधर आ जाएगा ए और नीचे आ जाएगा कितना, ए बी आ जाएगा। तो ये बन गया, ठीक है, तो अब इसको हमने इसका मल्टीप्लाई करिए, इधर आ जाएगा 15 माइनस एक्स प्लस एक्स अपॉन में एक्स और 15 minus x equal to three upon में टेन। चलो मल्टीप्लाई कर दिए, एक्स एक्स तो कैंसिल हो गया, और नीचे का अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो यहां से क्या आ जाएगा, यहां से क्या आएगा, ऊपर बचा 15 15 और नीचे x का अंदर मल्टीप्लाई करो क्या आ जाएगा, 15 x माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, और इधर जो है वो थ्री टेन है, टेन का इधर मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा, वन फिफ्टी, वन फिफ्टी हो गया, और थ्री का इधर मल्टीप्लाई करो इधर हो जाएगा forty five x minus three x square. अब सबको इधर लेके आ जाते हैं, एक साइड लाते हैं, तो three x square minus forty five x plus one fifty equal to zero. ठीक है, ये देखो कैसा बन गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। सबसे पहले हम इसको कुछ कॉमन होता है तो इसको कॉमन कर लेते हैं। अगर थ्री को कॉमन करते हैं तो थ्री को कॉमन करते हैं तो कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, यहाँ वन बचा और इसको थ्री से डिवाइड करो, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो प्लस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी हो जाएगा इक्वल टू जीरो। थर्टी नहीं होगा, फिफ्टी होगा यहाँ पर, थ्री फाइव जा, ठीक, ये हो जाएगा। अब जो इधर कॉफिशिएंट था उसको उधर भेज दो, ये डिवाइड में हो जाएगा x square minus fifteen x, fifteen x plus fifty equal to कितना हो गया, जीरो आ गया। तो जो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बना, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो बना, इसको सॉल्व करना है। अब इसको जब सॉल्व करना है, जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसको सॉल्व करने के लिए हमने क्या करते हैं, दो मेथड का यूज करते हैं, या तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग का यूज करो या तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का करो, या तो हमने क्या यूज करते हैं, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। ठीक है, ये दोनों में से यूज करेंगे। अब आपको मिडिल टर्म आता है तो मिडिल टर्म में यूज कर लीजिए, और क्वाड्रेटिक फॉर्मूला आता है तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। अभी हम इस क्वेश्चन में क्या करने वाले हैं, मिडिल टर्म को सॉल्व कर लेते हैं। अगले जो क्वेश्चन मिलेंगे सॉल्व करने वाले उनमें हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, जिससे आपको सारे अगर क्वेश्चन देखोगे 2023 के तो आपका क्या होगा, दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। मतलब अगर ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर ही देख लो तो पूरा चैप्टर के कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, और वो भी क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, ऐसे टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो वाले क्वेश्चन हम लेके आए हैं आपके सामने। ठीक है, अब अगर इसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करना है तो x square minus fifteen x plus fifty equal to zero. अब ध्यान दीजिएगा, अगर हमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग लगाना है, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग लगाना है तो उसके लिए हमने क्या करेंगे, तो सबसे पहला काम क्या होता है कि जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट होता है उसका मल्टीप्लाई करोगे फिफ्टी के साथ, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट का मल्टीप्लाई करोगे फिफ्टी के साथ, हमेशा यही काम करना। फिर इसका फैक्टर करिए, फैक्टर करोगे तो टू से डिवाइड करिए तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, फिर थ्री, थ्री से डिवाइड होगा या फोर से डिवाइड होगा, नहीं दोनों से नहीं डिवाइड होगा। फिर हम किससे डिवाइड करते हैं, फाइव से डिवाइड करते हैं। अगर फाइव से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, फाइव से डिवाइड करोगे तो फाइव आ जाएगा, और यहाँ फाइव से डिवाइड करो वन आ जाएगा, तो टू मल्टीप्लाई फाइव मल्टीप्लाई फाइव, ये आया नंबर। अब इनमें ऐसा दो नंबर बनाना है जिनका एडिशन या सब्ट्रैक्शन, जो रूल मैं बता रहा हूं इसको हर एक क्वेश्चन के लिए बड़ा मजा आने वाला है, लेकिन छोटे छोटे क्वेश्चन के लिए और भी बहुत सारे सिंपल सिंपल रूल होते हैं, लेकिन हम एक ऐसा रूल बता रहे हैं जिससे आपका हर क्वेश्चन पे अप्लाई करो एक ही तरीके से। अब क्या करने वाले हैं, जो फैक्टर आया इससे दो नंबर बनाएंगे, इसको मैंने टेन लिख लिया पहले को, इसमें से किसी दो का मल्टीप्लाई करके या तीन का मल्टीप्लाई करके चार नंबर का मल्टीप्लाई करके दो नंबर ही बनाना है जिनका मल्टीप्लीकेशन क्या आना चाहिए, फिफ्टी आना चाहिए। अब टू फाइव जा टेन, टेन और यहां बचा फाइव, इन दोनों को ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो जिसका एडिशन या सब्ट्रैक्शन फिफ्टीन के बराबर आ जाए। मिडिल टर्म का मतलब ही होता है कि हम उसके टर्म को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, दो पार्ट में तोड़ेंगे, तो जिसका एडिशन या सब्ट्रैक्शन किसके बराबर आना, फिफ्टीन के बराबर आने वाला है। तो यहां हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस, इसको क्या लिखेंगे, ten plus five into x plus क्या लिखेंगे, फिफ्टी इक्वल टू जीरो। ठीक है, अब एक्स स्क्वायर, इसका एक्स का अंदर मल्टीप्लाई करिए, टेन एक्स हो जाएगा, और इसका अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, five x plus fifty equal to zero zero. अब क्या होगा, इनमें और इनमें से कॉमन करिए, देखिए क्या कॉमन हो रहा है। अगर एक्स कॉमन करें, देखो इसमें एक्स दो बार एक्स एक बार है, एक्स तो कॉमन होगा, एक एक एक्स दोनों मिल रहा है, तो एक एक्स बचा रह जाएगा, जिसको कॉमन करते हो हट जाता है, एक एक्स निकल गया और यहाँ बचा क्या टेन, और यहाँ से आपका फाइव कॉमन हो जाएगा, और यहाँ बचेगा क्या एक्स माइनस क्या हो जाएगा टेन। जब बाहर माइनस कॉमन करते हो तो अंदर वाला क्या हो जाता है, साइन बदल जाता है, तो ये माइनस में था ये प्लस में हो गया, प्लस था ये माइनस हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। अब x minus ten, x minus ten दोनों में है, तो यहाँ एक्स माइनस क्या हो जाएगा फाइव इक्वल टू जीरो हो गया, तो एक्स की वैल्यू आ गया टेन और एक एक्स की वैल्यू कितना है एक्स इक्वल टू फाइव आ जाएगा। एक बार इसको जीरो करिए तो एक्स की वैल्यू टेन आएगा, एक बार इसको जीरो करेंगे तो एक्स की वैल्यू फाइव आ जाएगा। तो अब यहां से दो नंबर बनाने हैं आपको, एक्स की वैल्यू तो मिल गया, तो वाई की वैल्यू निकालना है, तो इसमें पुट करके वाई की वैल्यू निकालिए। तो अगर x इक्वल टू टेन लेते हैं, x इक्वल टू टेन लेते हैं, x की वैल्यू मैंने टेन लिया, तो y की वैल्यू क्या आने वाला है, y की वैल्यू जो आएगा वो फिफ्टीन माइनस एक्स, मतलब टेन पुट कर देंगे यहाँ पर, तो कितना आ जाएगा फाइव आ जाएगा। ठीक है, दूसरा अगर x की वैल्यू आप फाइव लेते हो तो y की वैल्यू क्या आने वाला है, y की वैल्यू क्या आने वाला है, तो ये फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन माइनस फाइव कर दीजिए तो टेन होगा। देखो ये दोनों एक दूसरे का x इक्वल टू टेन और y इक्वल टू क्या आया फाइव आया, तो एक आंसर ये हो सकता है, ये भी पॉसिबल है। और दूसरा क्या हो जाएगा आंसर, दूसरा जो आंसर होने वाला है x की वैल्यू फाइव हो और y की वैल्यू कितना हो टेन हो, ये दोनों आंसर पॉसिबल है।
ठीक है। अब ध्यान दीजिए इस कॉन्सेप्ट को करने के लिए हमने कैसे कैसे सॉल्व करें और किस तरह से वैसे आपको भी सॉल्व करना, लेकिन ये दो मिनट से ज्यादा तीन मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। मुझे समझाने में इतना टाइम लग रहा है लेकिन आपको करने में इतना टाइम नहीं लगना चाहिए, ठीक है। तो अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ आपका तो क्वेश्चन को कमेंट करना ना भूलें और अपने दोस्तों को शेयर करना भी ना भूलें, जिससे उनका भी फायदा हो सके। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।